ये बेसिकली उन लोग करना क्या चाहते हैं, हम विकास करना चाहते हैं। तो विकास करने का मुद्दा पे लड़ाई होना चाहिए। और यहाँ के लोगों को मैं अपील करूंगा कि भाई मुद्दा के बात कीजिए। पंचायत लेवल का विकास का मतलब लोगों को ये दिमाग में आता है कि रोड और नाली। कोई हम देखते हैं कि सरकारी स्कूल में जाना नहीं चाहता एडमिशन लेने, उसका कारण क्या है वो तो सारा झारखंड को पता है कि कारण क्या है। कि जबकि जबकि आपको हम बता देते हैं ग्यारह हज़ार दो आठ सौ करोड़ रुपये का बजट है शिक्षा विभाग में, एजुकेशन डिपार्टमेंट में। तो उसको सुधार करने के लिए जो शिक्षा का एजुकेशन का जो लेवल है उसको अगर जब तक नहीं बढ़ाएंगे तो कुछ हो नहीं सकता है। तो सबसे बड़ा प्रायोरिटी तो एजुकेशन होना चाहिए।
त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की चुनावी यात्रा में अब इस वक्त मैं राजधानी रांची से लगभग बारह से पंद्रह किलोमीटर दूर टाटी सिलवे इलाके में हूँ। टाटी सिलवे इलाके का ये पूर्वी क्षेत्र है। आपने इस त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में क्या ऐसे प्रत्याशी देखे होंगे जो कोई रिक्शा चलाता है, कोई समाज सेवी है, कोई आंदोलनकारी है, लेकिन कुछ ऐसे शख्स हैं जिन्होंने लाखों की नौकरी छोड़कर अमेरिका, जो अमेरिका में जॉब करते थे, थे बहुत जगह इन्होंने विदेशों में काम किया और वहाँ से लौटने के बाद एक स्कूल खोला और स्कूल खोलने के बाद लगातार समाज सेवा से जुड़े रहे और आज इस पंचायत चुनाव में पंचायत समिति सदस्य के लिए अपनी उम्मीदवारी दी है। हम बात कर रहे हैं देवेंद्र नाथ महतो की, जो आज हमारे साथ हैं। हम बात करेंगे उनसे कि ऐसा क्या उन्होंने देखा कि वो लाखों की नौकरी छोड़कर, अमेरिका की नौकरी छोड़कर वो यहाँ आए और यहाँ समाज सेवा में आगे बढ़ना इन्होंने अच्छा समझा। हम इनका स्वागत करते हैं हमारे चैनल पे।
नमस्कार।
देवेंद्र जी, हमें ये बताएं कि आपके बारे जितना हम लोगों ने जाना, आप आपने काफ़ी चीज़ छोड़ के इस सदस्यता के लिए आपने उम्मीदवारी दी है। इतनी इतनी लाखों की कमाई आप कर सकते थे, अपना अच्छा फ्यूचर बना सकते थे, उसके बावजूद आप समाज सेवा में आए हैं, अपने पंचायत के, अपने इलाके के लोगों की सेवा में आए हैं। ऐसी आपने क्या इस यहाँ की समस्याएं देखी कि आपका आपने सारी चीज़ें छोड़ के इस क्षेत्र में आप आए हैं?
सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं जिस समय मेरा बी I T Mesra में मैं पढ़ता था, उस समय में ही मैं यहाँ पर बहुत लोग यहाँ के जो जो छात्र थे, जो लोग बेरोज़गार रहते थे, उन लोगों के लिए लड़ाई लड़ता था। उस समय में क्या था कि बी I T Mesra में जब मैं थे, मेरे मामा एक रहते हैं, उनके उनके यहाँ आता मैं आता था यहाँ पर, और लोगों को देखता था कि बेरोज़गार लोग बहुत ज़्यादा हैं, क्यों पढ़ाई लिखाई कर लिए हैं, ग्रेजुएट ग्रेजुएट हैं, कोई नौकरी नहीं है। और उस समय झारखंड का एक आंदोलन चलता था, उस आंदोलन में हम लोग उसके साथ लोगों जो बेरोज़गार छात्र हैं उन लोगों के साथ में आंदोलन करते थे। तो उषा मार्टिन पर कंपनी है, वर्क्सपोल कंपनी है, बहुत सारे यहाँ इंडस्ट्रियल एरिया है, टाटी सिल्वर एक इंडस्ट्रियल एरिया है, तो बहुत सारे लोगों को नौकरी के लिए आंदोलन होता था और बहुत लोगों को नौकरी मिला भी है इस आंदोलन से। तीन सौ लोगों को करीब उषा मार्टिन ने नौकरी में आंदोलन इस आंदोलन से नौकरी मिला है। तो जब लगा कि ये समस्या बहुत ज़्यादा है, तो लेकिन धीरे धीरे चूँकि हम भी इस आंदोलन में बहुत ज़्यादा घुस गए थे और चूँकि हम हम एक मास्टर एम बी ए किए हुए थे, business management B I T Mesra से।
हम्म।
तो मेरे को कुछ हद तक बाद में लगने लगा कि नहीं, मेरा अपना करियर भी हमको बनाना है।
हम्म।
तो इस करियर बनाने को देखते हुए मैंने अपना इस आंदोलन छोड़ दिया। और कुछ हमको कुछ एक समय तो ऐसा भी हुआ था कि उस आंदोलन में उषा मार्टिन में पुलिस हमको अरेस्ट किया था। तो हम ये आंदोलन था कि जो जो विस्थापित का है, विस्थापित को नौकरी नहीं मिलता है, जो जो लोग टेम्प्रोरी हैं उन लोगों को परमानेंट नौकरी नहीं मिलता है।
अच्छा, क्या आंदोलन चल रहा है? हम्म।
तो और बहुत जो जो I T I किए हुए थे, चाहे ग्रेजुएट थे, उन लोगों को जॉब नहीं मिलता था। तो इसके लिए एक आंदोलन किया गया था। इस आंदोलन में रात को एक बजे पुलिस मेरे को गिरफ्तार किया था।
हम्म।
तो खैर वो तो एक घटना है, पुराने पास घटना है। लेकिन अभी आपको आपका क्वेश्चन ये था कि आपको क्या हुआ कि आप लाखों की नौकरी छोड़ करके यहाँ पर आए हैं।
हम्म।
हमारा सोच यही था कि चूँकि हम बहुत साल पहले यहाँ से जुड़े हुए थे, तो जब अब लगा कि एक सट मतलब एक समय हो गया और काफ़ी साल से हम नौकरी किए, अमेरिका में रहे, कुछ यूरोप में कुछ कंट्री में काम किए, फिर दुबई में काम किए। अब लगा कि नहीं, अब एक समय आ गया है कि चलो अब अब अपने जगह को फिर से आकर के यहाँ पर देखें।
हम्म।
तो फिर लगा कि हाँ, अगर हम अगर हम यहाँ पर यहाँ भी मुद्दा तो सॉल्व नहीं हुआ, प्रॉब्लम तो वही का वही है। आज झारखंड बने हुए इक्कीस साल हो गया, लेकिन देखा जाए तो समस्या वही सही है, बेरोजगारी की समस्या वही है।
बिल्कुल।
तो अगर बेरोजगारी को दूर करना है तो लोगों को शिक्षित करना होगा, ऐसे तो नहीं होगा। तो लोगों को शिक्षित करने के लिए यहाँ पर क्या है कि जो लोग यहाँ रहते हैं टाटीसिलवे में, तो एक ग्रामीण एरिया ही है और कुछ लोग बाहर से आए हैं, तो कुछ मतलब मिक्स कल्चर हो गया है। तो इस इस व्यवस्था को देखते हुए हमने मतलब ये जो पंचायत चुनाव का जो बात है, तो सोचा कि एक पहले तो स्कूल स्टार्ट किए, तो स्कूल स्टार्ट किए तो स्कूल भी एक सर्विस है, सो, सोशल सर्विस है, जिसमें कि बच्चों को उस लेवल का एजुकेशन चाहिए। क्योंकि यहाँ पर टाटीसिलवे में जो जो पैसे वाले लोग हैं वो लोग तो रांची में पढ़ा लेते हैं। रांची में आज के डेट में पढ़ने में दो से तीन हज़ार रुपये खर्चा लगता है। लेकिन जो यहाँ पर जिनका पैसा नहीं है, जो सरकारी स्कूल में जाते हैं, चाहे जिनके पास पाँच सौ हज़ार रुपया, वो कहाँ जाएंगे? तो उनको एक अच्छी अच्छी एजुकेशन चाहिए, जो कि आज का आज का अच्छी क्वालिटी एजुकेशन का मतलब ये होता है कि चूँकि टेक्नोलॉजी ज़माना आ गया तो टेक्नोलॉजी बेस्ड एजुकेशन ऐसा होना चाहिए कि बच्चे उस लेवल पे आ जाएं और कंपटीशन को क्वालिफाई कर सकें।
हम्म।
इसको ध्यान में रखते हुए हमने स्कूल का स्टार्ट किया और कुछ सामाजिक काम में भी हमेशा शुरू से ही हम लगे रहते हैं, तो आज भी लगे हुए हैं। तो इस इसको देखते हुए ही हमने हमने सोचा कि नहीं, अब नौकरी तो बहुत हो गया, अब हमारे बच्चे लोग भी कुछ बाहर में रहते हैं, हमारे फैमिली से भी कुछ लोग विदेश में रहते हैं, तो अब हम सोचे कि कुछ हमको, मेरी वाइफ भी कुछ बाहर में नौकरी करती है, तो उनको उन, वो भी उनके पास सैलरी अपना काम कर रही है, कोलकाता में रहती हैं। तो अब मैंने सोचा कि अब इसको किया जाए समाज सेवा। और समाज सेवा करने का मतलब है कि एक पावर चाहिए।
बिल्कुल।
अगर आप पावर में नहीं रहते हैं तो आप समाज सेवा में खाली बस आप सोशल सर्विस में आप क्या कर सकते हैं, एक लिमिटेशन होता है।
हम्म।
तो इसीलिए मैं चुनाव लड़ने के लिए आगे आए।
देवेंद्र जी, कुछ अपने बारे में बताइए, कैसे आपने पढ़ाई की, विदेश कैसे गए, फिर आने का कैसा मन हुआ, थोड़े अपने बारे आपके बारे हम जानना चाहेंगे।
हाँ, मेरा नाम देवेंद्र नाथ महतो है।
हम्म।
पढ़ाई तो मैंने बी I T Mesra में की, जैसे आपको बताया।
हम्म।
उसके बाद टाटा स्टील में मेरे को पहला जॉब लग गया, जिसमें कि टाटा स्टील में मैं एज ए सीनियर ऑफिसर ही ज्वाइन किया ज्वाइन किया था। लेकिन उसके कुछ चार पाँच साल छः साल के बाद मेरे को लगा कि नहीं, मेरा करियर थोड़ा बाहर में अच्छा स्कोप मेरे को एक्चुअली एक अपॉर्चुनिटी मेरे को अमेरिका में मिला। तो उस अपॉर्चुनिटी को देखते हुए हमने अमेरिका यू एस मूव कर गया और फिर कुछ साल उधर काम करने के बाद फिर बाहर गए और फिर कुछ साल यूरोप में काम किए, डेनमार्क में थे, कुछ साल इधर में दुबई में थे। ऐसे करते करते लास्ट में बेंगलोर में काम किए, फिर कोलकाता में अभी सेटल हुए थे। तो लास्ट तीन चार साल से जॉब छोड़ दिए। और यही है हमारा बैकग्राउंड। और डिग्री का जहाँ तक बात है तो अभी हमारे पास कुछ मास्टर्स इन कंप्यूटर में डिग्री लिए हुए हैं, कुछ अभी अभी फ़िलहाल हम पी एच डी की पढ़ाई भी कर रहे हैं, और कुछ हमारे पास यू एस का डिग्री है जो कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में, कुछ I T से रिलेटेड भी डिग्री है। तो डिग्रियाँ तो काफ़ी है, तो लेकिन अभी अब नहीं पढ़ाई, अब नौकरी नहीं, अब कुछ समाज सेवा करना चाहते हैं।
देवेंद्र जी, आपने जो विस्थापन की बात कही वो बहुत साल पहले की थी। आने के बाद आपने अपने क्षेत्र की क्या क्या समस्याएं देखी?
अभी जब से हम इधर आए हैं तब तो उस समय का जो हालत था उससे तो बेटर है कि अभी अभी आपको बिल्डिंग दिखाई देगा, लेकिन लेकिन क्या है कि समस्या तो जो बेरोजगारी की समस्या आज भी वही है, इसमें कोई तो चेंज नहीं हुआ है।
हम्म।
और जहाँ तक जो पंचायत का विकास का बात है तो पंचायत जैसे आपने बताया त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय का मतलब होता है पंचायत लेवल हो गया, ब्लॉक लेवल और जिला लेवल।
बिल्कुल
लेकिन पंचायत लेवल पे जो विकास जो मेरे हम जो एनालिसिस किए हैं या लोगों से हम जब बात करते हैं तो ये पता चला कि पंचायत लेवल का विकास का मतलब लोगों को ये दिमाग में आता है कि रोड और नाली, इसके अलावा पंचायत में लगता है कि इसके अलावा कोई काम नहीं होता है।
बिल्कुल।
जबकि अगर आप देखेंगे कि पंचायती राज एक्ट में अलग अलग बना गया पोजीशन है, जैसे कि वार्ड मेंबर होता है, मुखिया होता है, पंचायत समिति होता है, जिला परिषद होता है, सबका अलग अलग रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो कि बहुत डिफाइन क्लियरली डिफाइन किया हुआ है।
हम्म।
लेकिन उस हिसाब से यहाँ काम नहीं होता है। चुना तो जाता है कि पंचायत समिति भी सिलेक्ट ऑलरेडी चुना गया कैंडिडेट है और मतलब चारों पोस्ट पर सीट ऑक्यूपाइड है, लेकिन क्या है कि लोग उसके मतलब जो जीते हुए कैंडिडेट हैं उनको ही पता नहीं है कि काम क्या करना है। तो इस इसके चलते काम के नाम पे अगर देखा जाए, आप किसी से भी जाके पूछेंगे क्षेत्र में तो सभी कहना है कि रोड और नाली ही के हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और उसमें भी नाली रोड में क्या है कि पिछले दस साल में कहीं आज इधर बना है, कहीं उधर बना है, बस इसके अलावा विकास के नाम पे कुछ नहीं है।
हम्म। अच्छा, आपके क्षेत्र में हमने ये ये देखा है कि सैकड़ों महिलाएं शहर जाती हैं दिहाड़ी मजदूरी करने, रेजा कुली काम कर करने जाती हैं। उन महिलाओं के लिए, उन पुरुषों के लिए कुछ आप सोचे हैं कि अगर आप जीतेंगे तो उनके लिए क्या करेंगे?
देखिए, जो जो यहाँ पर सबसे बड़ा प्रॉब्लम है अशिक्षा।
हम्म।
जो, जो दिहाड़ी मजदूर में काम करने क्यों जाते हैं, इसलिए जाते हैं कि जो आज का जो जनरेशन है जिसका पच्चीस साल बीस साल उम्र हो रहा है, उन लोग बहुत लोग तो मैट्रिक पे ही छोड़ देते हैं और कुछ लोग इंटर जाते हैं, कुछ लोग ग्रेजुएट।
हम्म। हम्म।
लेकिन जिस लेवल का डिग्री उन लोग के पास है, अगर मान लीजिए कोई इंटरमीडिएट ग्रेजुएशन किया, वो, वो किसी not fit for job वाला हिसाब किताब है। इवन इवन आप देखिएगा बगल में सी I T है, बगल में इधर सरला बिरला इंजीनियरिंग कॉलेज है, लेकिन लेकिन उसमें जो डिग्री मिल रहा है उसका डिग्री का उतना लेवल का वो नहीं है कि वो लोग कहीं दिल्ली, बॉम्बे और कोई बड़ा बड़ा शहर में, क्योंकि झारखंड में तो जॉब नहीं है, झारखंड में बहुत सिलेक्टेड जॉब है, तो आप, आपको आउट ऑफ झारखंड निकलना पड़ेगा, आपको आपको दिल्ली है, मुंबई है, कलकत्ता है, बाहर जगह जाना पड़ेगा। लेकिन चक्कर क्या है कि दिहाड़ी मजदूर बन क्यों रहे हैं, पहले क्वेश्चन तो उस पर होना चाहिए कि दिहाड़ी मजदूर में क्यों जाना पड़ रहा है। उसको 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 सुधार करने के लिए जो शिक्षा का, एजुकेशन का जो लेवल है उसको अगर जब तक नहीं बढ़ाएंगे तो कुछ हो नहीं सकता है। तो सबसे बड़ा प्रायोरिटी तो एजुकेशन होना चाहिए। अब है कि आपका क्वेश्चन ये है कि बनने मतलब जो लोग जा रहे हैं उसका क्या करेंगे, क्योंकि वो तो ऑलरेडी जा रहे हैं, अब उनके पास तो अब स्कोप खत्म हो चुका है, क्योंकि उनका उम्र तीस साल, पैंतीस साल, चालीस साल में आज में आ गए। अब आज के डेट में उनको आपको जॉब मिलना नहीं है, क्योंकि उनका डिग्री कोई काम का नहीं है। अगर डिग्री नहीं है तब तो कोई उनके पास चॉइस ही नहीं है दिहाड़ी मजदूर करना है, और जो डिग्री होल्डर है वो काम के नहीं रह गए। तो अब इस स्थिति में अब देखिए सरकार का बहुत सारा स्कीम है। देखिए इस नौकरी देना ये तो एक पंचायत लेवल पे आप नौकरी नहीं दे सकते हैं। अगर हम पंचायत समिति का मेंबर हैं तो हम नहीं दे सकते हैं। हाँ, हम अपने लेवल पे, अपने स्तर पे आज हम स्कूल चलाते हैं तो हम कुछ पंद्रह बीस लोग को नौकरी दिए हैं। कल हम कुछ एग्रीकल्चर बेस्ड कुछ इंडस्ट्री खोलना चाहते हैं तो उस पर हम कुछ नौकरी दे सकते हैं। ये मेरा पर्सनल लेवल पर है। लेकिन आप बोलेंगे कि पंचायत समिति के आप सदस्य बनेंगे तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं।
लेकिन पंचायत में बहुत सारी योजनाएं आती है, मनरेगा है, नरेगा है, इससे क्या जोड़ के इनको कुछ कर सकते हैं?
अब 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 मनरेगा मनरेगा जो दो सौ दिन का काम है, इसके बारे में हम जब एनालिसिस किए, हम कुछ डेटा निकाले हैं जो कि हम आपको बताना शेयर करना चाहते हैं कि मनरेगा की स्कीम है जो पैंसठ हज़ार करोड़ का बजट है पूरे इंडिया लेवल पे, तो झारखंड का भी कुछ परसेंटेज उसमें बनता है। तो अब हम जब टाटी पूर्वी पंचायत से हम लड़ रहे हैं तो टाटी पूर्वी पंचायत में जब हम डेटा देखें तो यहाँ पर पिछले साल का जो डेटा है वो है एक लाख आठ हज़ार या दस हज़ार दस हज़ार का है डेटा, मतलब कि इतना रुपया ही मनरेगा में पैसा आया। तो बाकी हम देखें कि बाकी पंचा पंचायत का क्या हाल है, तो लाली में देखते हैं कि तैंतीस चालीस तैंतीस लाख या थर्टी फोर लाख का डेटा है, तो यहाँ कम क्यों है?
यहाँ कम क्यों?
तो ये क्वेश्चन तो बेसिकली जो लोग जीते हैं उनसे होना चाहिए था, लेकिन मेरे को जो अंदाज़ है कि यहाँ कम इसलिए है कि शायद इन लोग उतना एफर्ट नहीं डाले कि भाई यहाँ से कुछ लोगों को मनरेगा में इनरोल किया जाए, जो जो जॉब कार्ड बनता है उसको जॉब कार्ड बनाया जाए और असंगठित मजदूर जो हैं उन लोगों को काम दिया जाए, या घर में जो रहते हैं दो सौ दिन का जो काम होता है वो दिया जाए। तो उसमें शायद मेरे देखिए हम तो शायद जो जीते हुए प्रतिनिधि हैं उनसे क्वेश्चन होना चाहिए था, लेकिन शायद उन्होंने नहीं काम किया।
अच्छा देवेंद्र जी, चूंकि आप शिक्षा से जुड़े हुए हैं, आपके इलाके में शिक्षा की क्या हालत है सरकारी स्कूलों की?
अभी तो मैं बता देता हूँ, टाटी पूर्वी पंचायत जिस एरिया से मैं पंचायत समिति लड़ रहा हूँ इसमें तो कोई स्कूल है नहीं। टाटी पश्चिमी में एक मिडिल स्कूल है और एक हाई स्कूल है, सिलवे में एक स्कूल है जो कि मिडिल स्कूल है, तो ये तीन स्कूल है। शिक्षा की जो हालत है देखिए, अभी हम तो खुद स्कूल चलाते हैं तो कोई हम देखते हैं कि सरकारी स्कूल में जाना नहीं चाहता एडमिशन लेने, उसका कारण क्या है वो तो सारा झारखंड को पता है कि कारण क्या है कि जबकि जबकि आपको हम बता देते हैं ग्यारह हज़ार दो आठ सौ करोड़ रुपया का बजट है शिक्षा विभाग में, एजुकेशन डिपार्टमेंट में, और यही चीज़ आप अगर दिल्ली से कंपेयर करेंगे तो दिल्ली के पास चौदह हज़ार करोड़ का बजट है। इतना बजट होते हुए भी झारखंड में शिक्षा का ये प्रॉब्लम है। देखिए कि चौदह हज़ार करोड़ में आज आप आज दिल्ली का स्टेटस जानेंगे तो वहाँ का लड़का लोग आई I T निकाल रहा है, सरकारी स्कूल से पढ़ के आई I T निकल रहा है। इसी अब जबकि जबकि आप देखिएगा कि यहाँ पर झारखंड में, झारखंड में बात कर रहे हैं हम, तो पर्टिकुलर टाटी सिलवे और टाटी का नहीं बात कर रहे हैं, पूरे झारखंड में ग्यारह हज़ार आठ सौ करोड़ का बजट होते हुए अभी लोग को मतलब कितने लोग स्टूडेंट ऐसे हैं, मेरे पास डेटा हम निकाले थे उसका, जिसमें ये पता चलता है कि लोग इंटर तक पहुँच नहीं पाते हैं, मैट्रिक से पहले ही ड्रॉप आउट हो जाते हैं। तो इसका बहुत सारा कारण है, रीजन है, लेकिन सरकार के तरफ से उतना मतलब वो जो मतलब सरकार के तरफ से जो इनिशिएटिव होना चाहिए उस लेवल पे होता नहीं है। अब जहाँ तक हमारे टाटी पूर्वी पंचायत की बात करें, चूँकि यहाँ स्कूल नहीं है, लेकिन अगर अगर चाहे तो चूँकि इतना बड़ा बजट है ग्यारह हज़ार आठ सौ करोड़ का, तो अगर पंचायत समिति हो, मुखिया हो, जिला परिषद हो, चाहे तो एक इनिशिएटिव ले सकते हैं कि आप विभाग से संपर्क करिए, भाई हमारे पंचायत में चूँकि हमारा टाटी सिलवे बहुत टाटी सिलवे बहुत बड़ा एरिया है, तो आप यहाँ पर एक स्कूल बनाइए, प्लस टू स्कूल नहीं है यहाँ पर, एक स्कूल बनाइए। और दूसरा है कि सरकारी स्कूल में आपको जाकर देखना पड़ेगा बच्चे क्यों नहीं वहाँ पर पास कर रहे, क्यों ड्रॉप आउट कर जा रहे, क्यों नौकरी नहीं मिल रहा है, इस पर क्वेश्चन होना चाहिए। तो ये कौन करेगा? अब तो अब अब तो जब पंचायत का लड़ रहे हैं तो पंचायत प्रतिनिधि को करना चाहिए, ये मुखिया को करना चाहिए। तो ये ये तो मुखिया जनप्रतिनिधि को जाके स्कूल में देखना चाहिए कि भाई पढ़ाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर पढ़ाई नहीं हो रहा है तो टीचर हैं कि नहीं है, और टीचर हैं तो टीचर क्वालिफाइड हैं कि नहीं है, अगर टीचर क्वालिफाइड है तो बच्चा सीख रहा है कि नहीं सीख रहा है, तो सिलेबस कंप्लीट होता है कि नहीं होता है। ये सब क्वेश्चन है जो कि यहाँ के लोगों को मतलब जो प्रतिनिधि हैं उनको जाके देखना चाहिए और स्कूल को उस लायक बनाना चाहिए कि जो गरीब का गरीब बच्चा है वो वहाँ जाके पढ़ सके।
लेकिन आपके इलाके में स्कूल नहीं है, स्कूल लाने के लिए कुछ सोचे हैं क्या?
देखिए, हमारा जो एक हम जनप्रतिनिधि है, जो हम पंचायत का अगर मान लीजिए हम जन चुने जाते हैं तो मेरे तरफ से इनिशिएटिव ये होगा कि चूंकि ये व्यवस्था ऐसा है कि झारखंड में जो डिपार्टमेंट है, विभाग जो है वो सचिव के अंडर में आता है या मंत्री के अंडर में आता है, तो हम लोग अप्रोच करेंगे, भाई एक चिट्ठी लिखेंगे कि हम हमारे पंचायत में स्कूल नहीं है, तो आप आप अपने फंड जो ग्यारह हज़ार आठ सौ करोड़ का बजट है इसमें से कम से कम एक करोड़ दो करोड़ कुछ बजट दे करके एक अच्छा सा स्कूल प्लस टू लेवल पर स्कूल बना दिया जाए ताकि सारे बच्चों को ये हो जाए। तो इसके लिए एक एप्लीकेशन हम लिखेंगे और एप्लीकेशन सचिव को लिखेंगे और इसके लिए हम कोशिश, देखिए ये तो चूंकि आप, आपको समझ में आ रहा है कि पंचायत का एक छोटे से प्रतिनिधि को उतना पावर नहीं है, एक मंत्री को पावर है या मुख्यमंत्री को पावर है कि कैबिनेट से पास करा के चाहे ऐसे करके वो देना है, लेकिन हमारे लेवल पे नहीं है। लेकिन हम लोग इनिशिएट कर सकते हैं, हम एक छोटे लेवल पे इनिशिएट कर सकते हैं जिसमें मंत्री हो, विधायक हो, सांसद, उन लोग को बोलेंगे कि भाई आप जाइए थोड़ा सा आप लोग भी रिकमेंड करिए और थोड़ा सा फॉलोअप करिए, हम लोग भी करेंगे, इस लेवल पर बात करेंगे, इस पर किया जा सकता है।
अच्छा देवेंद्र जी, अभी पंचायत चुनाव चल रहा है, क्या लोग ऐसे हैं कि हड़िया दारू चखना में अपना वोट बेच देते हैं, क्या लगता है कि ये लालच में बेच रहे हैं या शिक्षा में?
देखिए, इसका सबसे बड़ा कारण है अशिक्षा। हम जब घूम रहे हैं तो कुछ कुछ ऐसा जगह है, जैसे कि हम आपको बता देते हैं, जो यहाँ ये एरिया मिक्स्ड वाला एरिया है, यहाँ पर कुछ ऐसे एरिया जहाँ पर अभी आप बैठे हुए हैं, ये जो है इसका नाम है बीट बंगला।
और बाजार टांड, ये सब एरिया में क्या है, कुछ लोग एजुकेटेड लोग हैं जो लोग कि अपने अपना को दारू हड़िया में नहीं बेचते हैं ना पैसा देके। लेकिन आप अगर इसी से थोड़ा सा घसक के थोड़ा आगे बढ़िए जाइएगा, टाटी बस्ती एरिया है और उधर मिश्रा टोली एरिया है, जहाँ पर कि लोग दारू हड़िया पे ही अपने को बेचते हैं। और लोगों को जो लोग चुनाव लड़ रहे हैं उनका उनका सोच कुछ भी नहीं है कि भाई हमारा लड़ने के बाद क्या करना है। उनका सोच एक ही है कि ये लोग को दारू पिलाओ, हड़िया पिलाओ और वोट ले लो, और उसके बाद अगला पाँच साल क्या होगा वो तो उन लोग को भी पता है। लेकिन चूंकि अशिक्षा का इतना कमी है कि उन लोगों के दिमाग में ये नहीं समझ में आता है कि भाई हम दारू हड़िया पी करके वोट दे देंगे तो हमारा वोट से, क्योंकि उन लोगों को पता ही नहीं है कि ना कि एक जो जीत हम जिस जो कैंडिडेट को जिता रहे हैं उनका जिम्मेवारी क्या है, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, उनको करना क्या चाहिए, काम क्या होना चाहिए। उन लोगों को अशिक्षा सबसे बड़ा करना एजुकेशन नहीं है। अब जहाँ तक बताया कि जो जो मिक्स्ड एरिया है, टाटी जो बीट, बीट बांग्ला बाजार टांड एरिया है, यहाँ पर भी क्या है कि देखिए लोग यहाँ पर भी कुछ लोग है जैसे बाहरी भीतरी का कुछ बोलता है, कोई लोग बोलते हैं अगड़ा पिछड़ा, फॉरवर्ड बैकवर्ड, ये सब राजनीति होता है। ये सब राजनीति होने का ऐसा कारण है ना कि देखिए अगर जो जो भी कैंडिडेट लड़ रहे हैं सब उन लोगों का नज़र में ये है कि देखिए अगर उनको उनको ये लगता है कि अगर मान लीजिए कि हम यहाँ पर लड़ रहे हैं तो हमको जीतना है, सबका पर्पस एक ही है, जीतने के लिए। जीतने के लिए आप जानते हैं ताम जाम दांड भेद दंड भेद जो भी होता है सभी लगा लगा दिया जाता है। तो अगर अगर लग रहा है कि इस एरिया में अगर हम क्वालिफाइड आदमी हैं और जो लोग पढ़े लिखे हैं उनको लगता है कि हाँ भाई ये तो इन, इनको इनके टक्कर में अगर हम नहीं खड़ा हो पा रहे हैं तो मेरे को काट के लिए क्या कर दिया जा रहा है कि बाहरी भीतरी कर दिया जा रहा है, ताकि लोगों को समझ।
बाहरी बाहरी भीतरी कैसे?
बाहरी भीतरी का कंसेप्ट मीनिंग ये होता है कि जैसे मेरा टाइटल महतो है तो सबको लगता है, मतलब जो जो कैंडिडेट यहाँ लड़ रहे हैं मतलब इस एरिया से, उनको उनका उनका कहना उनका मतलब उन लोग का सोचना ये होता है कि नहीं अगर इसको अगर बाहरी भीतरी से अगर, अगर इसको ये साबित कर दिया जाए कि चूंकि बाहर के लोग भी यहाँ बहुत सारे हैं, तो अगर ये क्लियर डिक्लेयर कर दिया जाए कि भाई ये तो ये तो इधर का आदमी है, टाइटल इसका महतो और हम लोग तो बाहर के हुए, तो इससे तरीका से हम वोट को टान सकते हैं। तो एक एक बेसिकली तरीका है जिससे वोट को टालने के लिए, बाहरी भीतरी कुछ नहीं है। लेकिन जो एजुकेटेड लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, उनको उनको हम हम जैसे अब अपना जो प्रचार कर रहे हैं उसमें समझाते हैं कि देखिए अगर आपको ये देखना है कि चार लोग को जिता रहे हैं, चारों का रिस्पॉन्सिबिलिटी देखिए और काम क्या कर, और जो आदमी काम कर सके, आपको पता है कि एक सचिव लेवल पे आप जाके बात करना सीनियर I S से, तो सीनियर I से बात करने के लिए कितना क्वालिफाइड होना चाहिए, कैसे आपको इंग्लिश में बोलना है, कैसे हिंदी में बोलना है, कैसे लेटर देना है, वो आपको प्रॉपर पता होना चाहिए। और हमारे हम मेरा जो पास्ट एक्सपीरियंस है, हम लोग शुरू से ही प्रोजेक्ट लाने का काम करते थे। मेरा मेरा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट करते थे, जो कि विदेश से हम कम से कम दस करोड़ बीस करोड़ का हम लोग प्रोजेक्ट लाते थे, इसको कन्विंस करके कि तो आज अगर हमको मौका मिलेगा तो हमको दस करोड़ पाँच करोड़ का प्रोजेक्ट एजुकेशन डिपार्टमेंट हो, हेल्थ डिपार्टमेंट हो, लाने में हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमारे पास वो नॉलेज स्किल है। लेकिन अब कुछ लोगों, चूँकि इसके पहले भी लोग जीते हैं पंचायत समिति से, इसके पहले भी जिला परिषद जीते हैं, लेकिन वो लोग इस काम को नहीं कर पाते हैं। तो अब क्या है कि नहीं कर पाते, और चूंकि उस कुछ लोगों को लग रहा है कि ये, ये आदमी तो ये काम को कर सकता है, तो उसको हराने के लिए उसको लोगों का ये सोच है, एक तरीका है कि भाई इस तरीका से बाहरी भीतरी करो, कुछ फॉरवर्ड बैकवर्ड करो, चाहे कुछ वो करो। तो इस तरीके से इलेक्शन लड़ा जा रहा है।
आप अपनी जनता से क्या कहेंगे कि इन सब बातों को नज़रअंदाज करते हुए कैसे आपको वोट में साथ दे, कैसे आपको पंचायत समिति का जो आपने उम्मीदवार आप बने हैं आपको कैसे जिताएं?
देखिए, इसमें इसमें तो मैं जो भी लोग हैं, जो लोग गांव में रहते हैं, जो दारू पी के वोट दे रहे हैं, जो जो या जो शहर में रह रहे हैं, शहर नहीं मतलब कि ये तो बेसिकली सेमी अर्बन बोलेंगे इसको, तो जो इस एरिया में रहते हैं, जो कि पढ़े लिखे हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि बहुत सारा बहुत जो क्लास के लोग रहते हैं ना, वो बेसिकली क्या लोअर लोअर मिडिल क्लास के लोग रहते हैं, और ज़्यादातर लोग मतलब कि अब बोले बोला जाए तो लेबर क्लास या सुपरवाइजर लेकर इस लेवल पर रहते हैं।
हम्म हम्म
ऑफिसर से लोग तो ज़्यादातर रांची उची में रहते हैं।
हम्म
तो लेकिन इन लोगों का क्या है ना, सोच बहुत थोड़ा कम है। और जैसे हम, चूँकि मेरा बैकग्राउंड आप देख रहे हैं, जान रहे हैं, समझ रहे हैं, मेरा फैमिली का बैकग्राउंड भी यही है कि हमारे यहाँ मैक्सिमम लोग सब फॉरेन में है, विदेश में, और मेरा खुद का सोच चूँकि हम बाहर में रहे हैं, तो मेरा सोच इतना संकीर्ण छोटा नहीं होता है कि हम इतना कम लेवल पे सोचें कि भाई किसी को बाहरी बोलते हैं, किसी को भीतरी बोलते हैं। काम करना है। पंच लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं, किस लड़ रहे हैं? विकास के लिए लड़ रहे हैं। लेकिन देखिएगा सभी का सभी का जो आप पम्पलेट पढ़ेंगे या सभी का वो देखेंगे, सब सभी लोग लिखेगा युवा, कर्मठ, शिक्षित।
हम्म
तो ये ये बेसिकली उन लोग करना क्या चाहते हैं, हम विकास करना चाहते हैं।
हम्म
तो विकास करने का मुद्दा पे लड़ाई होना चाहिए। और यहाँ के लोगों को मैं अपील करूंगा कि भाई मुद्दा के बात कीजिए कि आप जीत के आप क्या काम करेंगे और जीतने के बाद आप काम कैसे करेंगे, क्योंकि पाँच दस दस साल हो चुका है, दो दो इलेक्शन हो चुका है, थर्ड थर्ड टर्म है, थर्ड इलेक्शन है, तो आप उस पर बात करें।
हम्म बिल्कुल
अब अगर जो लोग इस पे इस पे अगर नहीं आपसे पास आपसे आता है वोट मांगने के लिए, तो आप उससे पूछिए कि भाई आप इतना साल में क्या काम किए। अगर आप चुनाव कोई जीता हुआ कैंडिडेट है वो मांगने वोट मांगने आता है, उससे पूछिए कि आप क्या काम किए। और, और पहला बात भी रोल आप डिफाइन कीजिए। पंचायत समिति में लड़ेंगे तो आपका क्या रोल रहेगा, आप मुखिया वाला काम करिएगा कि आप वार्ड वार्ड मेंबर काम करिएगा, जिला परिषद काम करिएगा, ये तो क्लियर होना चाहिए ना।
बिल्कुल बिल्कुल
तो ये ये नहीं है। तो हम हम लोगों को अपील करेंगे कि भाई आप उस वोट वोट जो है दारू पी के पैसा, किसी का पैसा लेकर के किसी वोट मत दीजिए, क्योंकि आपका पाँच साल का ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगा।
हम्म
उसके बाद फिर आपका वही मतलब टाटी सिलवे का अगर विकास चाहते हैं तो आप विकास के बाद सोचिए और वैसा आदमी को जिताइए जो आदमी, हम यहाँ पर ये नहीं बोल रहे हैं कि आप हमको वोट दीजिए, आप वैसा आदमी को जिताइए जो आदमी आपके लिए खड़ा होकर के पैसा फंड जो है, देखिए बिना फंड का तो विकास होगा नहीं, तो फंड लाने का क्षमता रखता हो।
हम्म बिल्कुल
अगर उसका क्षमता है, उसके पास कैपेसिटी है, उसको लगता है कि आदमी जा करके एक आई ए एस लेवल का अधिकारी से बात कर सकता है, उस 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 टाइप का आदमी को जिताना चाहिए।
बिल्कुल। आपका क्या चुनाव चिन्ह है?
हमारा चुनाव चिन्ह है बेबी वॉकर, तो वो ती, तीन चक्का वाला जो बच्चा जो खेलता है वो चुनाव चिन्ह है। और क्रमांक संख्या दो है। अब मैं अपील करूंगा कि क्रमांक संख्या दो पे तीन जो तीन चक्का वाला बेबी वॉकर है उस पर आप लोग वोट दें।
अभी हम स्पायर स्कूल में बैठे हैं, ये देवेंद्र जी का ही स्कूल है। शिक्षा से जुड़े हुए हैं और चाहते हैं कि अपने क्षेत्र को शिक्षित करना। जैसे उन्होंने बताया कि इनके क्षेत्र में एक भी सरकारी विद्यालय नहीं है, और जिस तरह से उन्होंने कहा कि योजनाओं को किस तरह से ऊपर ऑफिसर तक लेके जाना है, ये सारा कुछ इनको पता है। तो ये चाहते हैं कि लोग यहाँ के विकास के लिए इनको वोट दें। ये तो देखने वाली बात होगी कि लोग इनको कितना प्यार देते हैं, लेकिन जिस तरह से एक शिक्षित युवा की ज़रूरत है हर क्षेत्र में, सिर्फ इनके इलाके में नहीं, टाटी पूर्वी क्षेत्र की मैं बात नहीं कर रही हूँ, जितने भी यहाँ पे पंचायत हैं सारे लोग, सारे जगह में लोग यही उम्मीद करते हैं कि शिक्षित लोग आएँ और योजनाओं को धरातल पर लेके आएँ, ताकि जो भी योजनाओं से वंचित अभी तक की जो जनता रही है उन्हें योजनाओं का लाभ मिल सके। बाकी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे। फिलहाल अभी इस वक्त के लिए जोहार रहेगा।